Hello everyone, this is Shivangi, welcome to SHIV classes. इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं national policy for the empowerment of women 2001। तो महिला सशक्तिकरण के लिए हमारे देश की जो गवर्नमेंट है उन्होंने एक पॉलिसी अपनाई थी जिसको ये नाम दिया गया, जो 2001 में अपनाई गई थी। तो चलिए पढ़ते हैं इसके बारे में। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने नेशनल पॉलिसी जो अपनाई थी 2001 में, इसका ऑब्जेक्टिव क्या था कि क्या लेके आना वुमेन्स, वुमेन के लिए, एडवांसमेंट, डेवलपमेंट और एम्पावरमेंट, तीनों चीज़ पे फोकस किया गया। और जितनी भी डिस्क्रिमिनेशन, भेदभाव वुमेन्स के साथ होता है उसको एलिमिनेट करना। और स्पेशल फोकस जो था इसका इंक्लूसिव ग्रोथ था कि इंक्लूसिव ग्रोथ अचीव करनी है, मीन्स मैन और वुमेन दोनों को साथ लेके चलना है, लेकिन जो स्पेशल फोकस रहेगा वो वुमेन पे रहेगा। तो और ये जो पॉलिसी थी ये क्या कहती थी कि जितनी भी वायलेंस होती है वुमेन के अगेंस्ट, चाहे वो फिजिकली हो, मेंटली हो, अब वो चाहे डोमेस्टिक हो, मीन्स घरेलू हिंसा हो रही हो या सोसाइटल लेवल पे हो रही हो, और जो भी, जो क-, ऐसी प्रॉब्लम, ठीक है, ऐसे वायलेंस जो कस्टम के थ्रू राइज हो या ट्रेडिशनली चले आ रहे हैं, और इन सबको कम कर, ख़त्म करना है एकदम से। तो ये भी जो भी फेस कर रही थी वुमेन, तो ये पॉलिसी इसलिए अपनाई गई थी कि इन सबको ख़त्म करने के लिए। तो इनके लिए इंस्टीट्यूशन, मैकेनिज़्म या स्कीम चलाई गई थी, ठीक है, ताकि वुमेन क्या हो, वुमेन्स, वुमेन के लिए कि वो मजबूत हों, ठीक है, वो क्या बने, स्ट्रांग बने कि भाई जो भी उनके ख़िलाफ़ क्या हो रहा है, वायलेंस हो रही है, सेक्सुअल हैरेसमेंट हो रहा है उनका, जहाँ भी वो काम करते हैं, जो कस्टम, जो हमारे रिवाज है डॉरी का, ठीक है, for the rehabilitation of the victim of violence and taking effective action against the perpetrators of such violence. तो इसका क्या था कि ये जो स्कीम थी ये इसलिए ये अपनाई गई थी कि भाई वुमेन के साथ जो भी डिस्क्रिमिनेशन हो, उनके साथ जो भी वायलेंस होती हैं, उनका हैरेसमेंट हो रहा है, इन सब के जो विक्टिम हैं, ठीक है, उनको इससे बचाना। A special emphasis will also laid on program and measure to deal with trafficking in women and girls. और स्पेशल सबसे ज़्यादा जो ध्यान दिया गया जिसके ऊपर प्रोग्राम भी चलाया गया, जो वुमेन ट्रैफिकिंग होती है, ठीक है, और गर्ल की जो गर्ल्स की जो ट्रैफिकिंग होती है, तो इसको रोकने के लिए। अब ऑब्जेक्टिव क्या थे और डिटेल में देख लेते हैं। Creating an environment through positive economic and social policy for full development of women and able them to realise their full potential. तो ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट करना है, एक तो पॉजिटिव होना चाहिए, ठीक है, सामाजिक नीतियाँ बनानी चाहिए जो पूरे डेवलपमेंट करे वुमेन का, उनको रियलाइज़ कराएँ कि भाई हाँ उनमें भी पूरी पोटेंशियल है कि जो इंसान आ, मतलब जो काम आदमी कर सकते हैं वो औरत भी कर सकती है। और दूसरे में कि उनको जागरूक कराना, ठीक है, वो अपने जो भी जो उनके राइट्स हैं, ठीक है, उनके राइट्स हैं उनको बताना, ठीक है, वो अपने राइट्स इंजॉय कर पाएँ, ह्यूमन राइट्स जो भी हैं कि भाई वो ह्यूमन जो राइट हैं वो सिर्फ मैन के लिए नहीं है, वुमेन के लिए भी है। और जो उनको फंडामेंटल फ्रीडम मिलनी चाहिए, ठीक है, वो भी मिले उन्हें, किस चाहे वो कोई भी स्फेयर हो, पॉलिटिकल हो, इकोनॉमिक हो या सोशल कल्चर, ठीक है, हर चीज़ में उनको इक्वल पार्टिसिपेशन मिलना चाहिए वुमेन का भी हर चीज़ में। क्या है, जैसे मैन का है तो वुमेन का भी पार्टिसिपेशन पूरा होना चाहिए, चाहे वो सामाजिक स्तर हो, राजनीतिक स्तर हो या आर्थिक स्तर हो, ठीक है। Equal access to women to health care अब वुमेन को भी हर चीज़ की क्या है, हर चीज़ की ज़रूरत है, ठीक है तो उनको भी ये चीज़ मिलनी चाहिए health care quality of education career vocational guidance employment मतलब हर चीज़ जो किसके लिए थी मैन के लिए थी तो वुमेन को भी ये सारी चीज़ें मिलनी चाहिए। Strengthening legal system aimed at eliminating all form of discrimination और एक ऐसा लीगल सिस्टम बनाना, मजबूत बनाना जो जितना भी भेदभाव वुमेन के साथ होता है उसको, उसके अगेंस्ट एक लीगल सिस्टम बनाना, ठीक है। और सोसाइटी का जो एटीट्यूड है वो चेंज करना कि भाई वुमेन के प्रति कि ये ऐसा पार्टिसिपेशन होना चाहिए, एक एक्टिव और इन्वॉल्वमेंट पार्टिसिपेशन होना चाहिए, यानी कि खाली अगर महिलाओं के बारे में बात हो रही है तो सिर्फ महिला को कोई इन्वॉल्व, मैन वुमेन दोनों का ही पार्टिसिपेशन होना चाहिए। तो सोसाइटी के एटीट्यूड को चेंज करना। Mainstreaming a gender perspective in the development process और जो मेन स्ट्रीम है वो जेंडर पर्सपेक्टिव होना चाहिए। Eliminating of discrimination and all form of violence against, तो वही चीज़ आ गई कि जो भी डिस्क्रिमिनेशन होता है, जितनी भी हिंसा महिला के साथ होती है या लड़कियों के साथ हो रही है उसको ख़त्म करना। Building and strengthening partnership with civil society particularly women organisation. तो ये कुछ पॉइंट्स थे इस पॉलिसी के। आई होप आपको क्लियर हो गए होंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो like it, share it and subscribe my channel. Thank you.